प्रिया विर्मानी आपका वेलकम करती हूं आज के इस सेशन में राइप हम पढ़ रहे थे चैप्टर नुमर थर्ड वाटर रिसोर्सेज ऑफ जोगरफी राइप और अगर आपको इस चैप्टर के प्रिवियस पार्ट देखने हैं राइप सो यहां प्रेस करने से आपको सभी प्रिवियस सेशन बच्छा पाटी जी मिल जाएगे ओके और आप सभी को करना है एक बहुत ही जरूरी काम इस तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो दिस पहन और अपनी NCRT book को open कर दीजिए स्टार करते हैं विद इस चाप्टर छोटा सा एक क्विक रिव्यू देते हैं कि हमने इस चाप्टर में तक क्या पड़ा हमने पड़ा था about the water resources की water resource जो है यह भावान जी का दिया हुआ resource है free gifts of nature है लेकिन हम लोगोंने अपनी greed की जादा है जिसकी वज़र से यह resource जो है वो deplete होने पर है और हमारी future generation को water scarcity छेलनी हो right इसी के लिए government अपने तरफ से initiative लेती है कि किस तरीके से हम water को reserve कर सकते हैं उसे conserve कर सकते है there is a requirement to preserve these natural resources right बच्चा पाटी हमेशा example लेती हूँ मैं आपकी आपको जो है water को save करना है you need to save water right so always there is a need कि आप लोग sustainability को follow करें और कोशिश करें कि यह natural resource को हम कम से कम exploit करें it's just अपने need को satisfy करने के लिए not for the greed right बच्चा पाटी इसके बाद हमने इस chapter में और भी बहुत सारी बाते हमने इसके बारे में सीखी हमने कहा कि हम लोग water को कैसे preserve करें हमने का चलो dams बना रहे थे डाम चुरुवात में नहीं आज से नहीं बहुत पहले से चलते आ रहे हैं उस वक्त हम पहले भी हम water को preserve करते थे आज multi-purpose dams हमने बना रहे हैं जिसमें national water को preserve किया जा रहा है electricity को भी बना रहे हैं हम और flood control के लिए भी काम कर रहे हैं यह सभी काम हम उस multi-project से करते हैं लेकिन कुछ time बाद हमने देखा कि इसके कुछ negative aspect भी है क्योंकि जहां पर हम डाम को construct कर रहे हैं वहां की local life को परिशानी होती है वह लोग काफी परिशान होते हैं उनकी life hinder हो जाती है इतना ज्यादा displacement हो जाता है livelihood कर question आ जाते हैं तो वह लोग काफी दुखी रहते हैं इन सब्सक्राइब हो जाते हैं तो थोड़ा सा आरोनिकली हो जाता है तो थोड़ा सा आरोनिकली हो जाता है तो there is a requirement कि हम natural तरीके से traditional तरीके से water को हम preserve करे harvest करे राइब उसी से related हमारा आज का topic है जिसका नाम है rain water harvesting many thought that given the disadvantages and rising resistance against the multi-purpose project water harvesting system was a viable alternative both socio-economically दोनों ही तरीके से and environmentally in ancient India along with the sophisticated hydraulic structure there existed an extraordinary tradition of water harvesting system यह हम आज से नहीं पहले भी water harvesting system हुआ करता था जिल लोगों के पास इस चीज़ के बारे में knowledge है deep knowledge है और actually इस चीज़ को utilize करते है right people had in depth knowledge of rainfall regimes, soil types developed wide arranging techniques to harvest rain water, ground water and river water लोगों के पास knowledge है इतनी creativity है कि वो कुछ ना कुछ को जरूर करेंगे और इस rain water harvesting को actually facilitate करेंगे और कुछ ऐसे techniques अपनाएंगे जिससे rain water को harvest किया जासके, ground water को harvest किया जासके, river water को harvest किया जासके right यह बच्चा पाटी जी चलिए बढ़ते हैं आगे इसी में देखते हैं आगे हम लोग okay flood water in keeping with the local ecological conditions and their water needs in hill and montanious regions people क्या बनाते हैं कुछ ऐसे divergent channels बना जेते हैं जिसको girls and girls कहते हैं western Himalayas में right just कि वहां पर थोड़ा सा rain water को harvest करने के लिए और उसके अलाबा एक बहुत ही important और बहुत ही effective method इसको roof top rain water harvesting कहते हैं यह बहुत ही commonly practice है अपने drinking water को store करने के लिए राजिस्थान में particularly काफी इसको अपनाया जाता है in the flood plains of Bengal वहां पर लोगों ने अपने कुछ Indunation channels को बनाया ताकि वो अपनी fields को irrigate कर सके तो सब लोग अपनी creativity को निकाल रहें अपनी knowledge को निकाल रहें किस तरीके से rain water harvesting को actually किया जाए in arid and semi-arid regions agricultural fields were converted into rain fed storage structures that allow the water to stand and wash in the soil like the gardens in jesalmer and the joharj in the other parts of राजिस्तान बच्चा पाटी जी सब लोग मैंने का आप अपने creativity लगा रहे हैं कुछ cultural fields को इस तरीके से बना दिया जाता है इस तरीके से convert कर दिया जाता है rain fed structures में जिसमें rain water आता है तो वहीं पर इस टोर हो जाता है और हां पर फिर वो सब लोग अपने तरीके से अपनी creativity निकाल रहे हैं राइट सो यह था रिगार्डिंग रूफ टॉप हार्वेस्टिंग रेंवाटर हार्वेस्टिंग इसी में हम लोग और भी पढ़ेंगे इसके बारे में तरीके से पानी को पहले स्टोर किया अच्छे से पूरा चैनल बनाया पूरा प्रॉसेस बनाई इक इस तरीके से वह पानी रूफ से ट्रवल करता हुआ तक जाएगा और फिर हम उसको उसको कर सकते हैं बहुती कॉमनली प्रैक्टिस किया जाते हैं आजकल नहीं पहले भी जैसे लोगों ने अपने घरों को इस तरीके से बनाया है कि जब रहें आएगी तो रहें वाटर को स्टोर कर लेंगे अब इस तरीके से बनाया जाता था जिसके पास अंडर्राउंड टैंक्स होता है फॉर स्टोरिंग वाटर बड़े रूम्स होता है वापर पानी को वो लोग स्टोर करते हैं वन हाउस और फ्लॉदी हाज़े तैंग अब 6.1 मिटर दीप रूखे 4.27 लॉंग था और 2.44 वाइड था इसमें क्या है वेल डवलप रूफ टॉफ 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 होता है रेंवाटर हावेस्टिंग सिस्टम होता और इस तरीके से बनाया जाता है घर के अंदर ही कोडियाड में ही और इसको फिर पाइप जैसे ही बारिश आती है तो प इस अंदर्ग्राउं टेंक्स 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 में जाके वो स्टोर हो जाता है फिर्स पैल अप दे रेंड वाइड रूफ इस वूट रूफ तो यह पानी वो नेक्स रेनी सीजन तब यूज कर लेते तो काफी रिलाइबल माना जाता है यह वाला ओके रेंवाटर यहां कै सब्सक्राइबल माना जाता है कि रेंवाटर हार्वेस्टिंग को फेसलेटेट करके ही पूरा कंस्ट्रक्शन करे जाती है मैंनी हाउसे कंस्ट्रक्टेट अंदर्ग्राउंड रूम्स एज्वानिंग दोनों दो काम कर लेते एक तो पानी प्रिजर्व हो गया उपर से पान पूरा स्टोरेज बना रखी है काजा विलेज की यह पिक्चर है जहां पर वाटर को स्टोर कर दिया जाता है और जब जरूरत हो तो उसको वाटर को रिलीस कर दिया जाता है ब्लाइट बच्चा पाटी जी यह हैं बढ़ू आगे चले कुछ इंप्रेस्टिंग बताती हूं आपको रूप टॉप टॉप रेंवाटर हर्वेस्टिंग इस बहुत ही कॉमन है इस इंट्रेस्टिंग बिकॉस चैरापुण जी और महसर राम सिच्वेज इंडिस्टिंस ऑ 55 किलोमेटर शिलॉंग से वहां पर सबसे ज्यादा रेंफॉर यह सबको बताएं लेकिन फिर भी आप लोग कर लेते हैं कितना बढ़िया काम तो यह इंट्रीस्टिंग था चाहिए आप लोगों के तोडे इन वेस्टिंग जाता है इस प्लेंटी ऑट इस अवाटरिया इंडिया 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 इंडा गांधी कैनाल सब्सक्राइं चैक्कि दो सम्हांस अभी भी वह इसका फॉलो करते हैं कि उसको उसके उसको फालो करते हैं तो को लोक है अपनी इछान उसाते हों fortunately in many parts of the rural in the urban India, rooftop rainwater harvesting has been successfully adapted to store and conserve water in Gendaghar, the remote backward village in Mysore, Karnataka, villagers have installed in their houses rooftop rainwater harvesting system to meet their water needs टिकेट 200 households have installed this system and village has earned a rare distinction of being rich in rainwater rainwater harvesting को करा जा रहा था और यहादा था रसीव आन्वर पर्सिपिटिशन ऑफ थाउजन इमल्ट एटी परसुन एफिशेंसी अवाउट 10 फिलिंग इवरी हाउस टो कितना सेव कर सकते हैं कितना हर्वेस्ट रसकते हैं वन्लैकर यह जो रूफ पर रहन रवेस्टीं न्यून आप आप्रफटीं करता है और आप शेसी स्टेप्स लेजाते हैं कि इसको आप जादा से जादा करें एक इंट्रस्टिंग और लेकर आती हूं आप लोगों के लिए कि तमिल नाडू एक ऐसी स्टेट थी पहली स्टेट थी जिसने ये रूफ टॉप रेंवाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर को जो है कर दिया देखो उसने तो कमपल्सरी कर दिया कुई स्टेट में यह बहुत ही बढ़िया काम किया ता मिल नाडू ने और लीगल प्रोविजिंस टू पानिश दिफॉल्टर है इस बात को नहीं मानता तो उसको पानिश्मेंट विरी जाती है तो जो रूफ टॉप हर्वेस्टि करने और जो किस तरीके से रेनवाटर को एक योग रोफ जैक करने यहां पर रेनवाटर को वो कट्शल करेंगत्र है कि कहा यही एक पिच्चर शोकाक लेए सर defy बागते हैं अब देखिए एक इन सामieso युदुरिशर niveau irrigation system को बतातीए इस lors भावी इस सिस्टम के अनुसार इसके अनुसार बैंबू के छोटे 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 ऐसे पाइपस बना दिये जाते हैं उन सबको इस साथ जोड दिया जाता है पानी की जो स्ट्रीम होदी है उसके टूप फ्लो करती है जहां पर सब्सक्राइब करता है तो इस तरीके से बैंबू पाइपस को यूस किया जाता है उनको जोड दिया जाता है और पानी वहां से फ्लो करता है यूद दिया जाते है यूद्धी है जाते है चैनल बना दिया जाते हैं बैंबू से डैवर्जन थी बना दिया जाते हैं कि पानी प्रॉपर कहिए पर कोई भी ब्लॉकज नब हो तो प्रोप दावर्जिंस को बनाया जाता है इसको को अगर फ्लो जाना है तो अगर फ्लो जादा है तो प्रोबिगे पीप फॉजिशन को फ्लोड ना को चेंज कर लिए चाहिए पर से पूरा बेल क्रें पर से नीचे से नहीं घुज आप पानी को उस जगह तक पहुंचा सकते हैं जहां पर पानी की एक्षिल में और बच्छा पाटी जी क्लियर है आपको विद इस टॉपिक आर चैप्टर गेट्स फिनिश्ट राइट कुग्रेट्टुलेशंस चैप्टर कंप्लीट कर लिया है हम लोगों ने ओके चैप्टर समझ में लेकिन बच्चा पाटी अगर आप लोग करते हैं लेकिन अगर आप पढ़ना ही चाहते तो कोई कुछ नहीं कर सकता कि इनर सोल अंदर से पढ़ना नहीं चाहेगी कोई कुछ नहीं कर सकता राइट तो मेरा नाम आप लोग बदना मत कीजेगा मेरे लिए आप लोग पूरे मार्क्स लेकर आएए प्लीज गो फॉर ट्वीटिंग मैं बार बार कहते हूं ट्वीटिंग के लिए कुछ ना कुछ तो है इसके बीछे लॉजिक जो मैं हर सेशन में ट्वीटिंग की बात राइट प्लीज गिफट वीटिंग तु दिस चैप्टर और आज मैं करवाने वाली हूं एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग काम और वह होता है हमारी एंसरी की बैक्सराइज एंसरी जिस सेशन में आती है वो सेशन अंटी में अपने आपी इंट्रेस्टिंग हो जाता है क्यो उसके बिए चाहां से हाँ आइअ आपी जाता है वाट उनी प्लूटेट इंट्ड वाटास्यटिंग वो जाता है नुट्रिक वह हो और वी जिय को अंट्रेस्टेयं की बिए प्रेस्टिंग इंट्रेस्ट्ट वीड़ीटे तो पाटी जी और मुझे इसके आंसर आप लोग दीचे कमेंट सेक्शन को अक्तिव कर दीचे क्रेटिव सेक्शन को अक्तिव कर दीजी मुझे आंसर चाहिए सही आंसर देने वाले को मिलने वाला है मेडल राइट राइज बिद हाई एंवल इनफॉल नहीं है मेडल बच्चा पाटी चलिए बटते हैं आगे बच्चा पाटी जी विच वन अफ फॉल्विंग स्टेटमें इस नॉट अन आर्गुमेंट इन फेवर ऑफ मल्टी पॉपर्पर्स रिवर प्रोजेक्ट राइब बच्चा पाटी कौन सा नहीं है अब मैंना को कहा था जहां प बच्चा पाटी जी बताइए इसका अंसर कमेंट सेक्शन में देख रही हूं मैं कौन-कौन सही आंसर दे रहा है लीजिए आंसर मल्टी पॉपर्पर्स प्रोजेक्ट की वाज़े से लोगों को अपने घर से निकलना पड़ा जाना पड़ा छोड के जाना पड़ा इतना ब इतना बहुत मुश्किल होता है एक स्टेबल जगह जहां रह रहे उसको शोड़के कहीं और एक नहीं जगह पर जाना यह बहुत ही मुश्किल होता है तो यहां पर इन प्रोजेक्स की वाजे से लाज स्केल डिस्प्लेस्मेंट हुई है और बहुत ज्यादा लोगों की डिस्टना इंटेमे लाज में लुखें वाज बनाच पाणा पर टिए हैं और दो में क्या गलत है स्कुर्ण करूं कि मैं सेक्षिन ने बताओ सही आंसर को मिलेगा मैंड़ और अंजर है टिक नाज ये लाइबधा टनाज डेंस पोपूलेशं फॉप्ली वाजेसे इंप्रोपर उकिलाजिएशन आर्वर उटिलाजिएशन आप प्रैशन है वह रहें रिसॉर्स करें रिए और जब प्राइर्टी दी गई वहां पर जहां पर अर्बन एडिया उन्हें नहीं तो यहां पर जो हैं फार्मर्स ने गुस्सा दिखाया चुड़े इंड राजिस्तान प्रैक्टिस ओफ रूफ और रेंवाटर हर्वेस्टिं पॉपुलरी इन डिक्लाइन पर चला गए क्योंकि पास और उप्शन था उनको इंद्रा गांधी के नाल से पानी अवेलेबल था प्रक्राइबल था ओके बच्चा पाटी जी क्लियर है आगे question solve करते हैं बच्चा पाटी जी explain how water becomes a renewable resource किस तरीके से पानी बनेगा renewable resource water है बच्चा पाटी जी renewable resource क्योंकि यह renew होता है थ्रू थी प्रोसेसे अभी चोटे से बच्चे को भी पता है कि पहले इवापुरेशन होता है फिर कंदेंसेशन होता है फिर परसिपिटेशन होता है तब यह water cycle जो है वो चलती रहती कभी रुखती नहीं the water that disappears on the surface of the earth due to evaporation evaporate होकर water vapor में जाता रूपर जाता है उसके बाद in form of rain वो वाकिस आता है तो यह जो water cycle है इसलिए पानी जो है वो रिन्वेबल रिसोर्स है यह रहे बच्चा पाटी बहुत ही common question था चोटा सा बच्चा भी आंसर कर सकता है what is water scarcity and what are its main causes water scarcity क्या होता है scarcity of water होता है कैसी situation जहां पर fresh water resources available नहीं है और कम है कि अपनी water need को satisfiable नहीं कर पा रहा है क्यों क्योंकि population grow कर रही है over exploitation है अनिक पर distribution of water है अमाँ social books तो यह कुछ reasons है water की scarcity की right and there is a need यह जो scarcity चल रही है इसको इसके बारे में हम सोचे और steps ले to conserve water right बच्चापाटी बढ़ू आगे चलिए बढ़ते हैं आगे compare the advantages and disadvantage of multipurpose river projects आईगे देखते हैं पहले advantages देख लेते हैं कि इनकी वज़े से क्या क्या हुआ irrigation में मदद हुई electricity बनाने में मदद हुई flood control करने में inland navigation में फ्रिश की reading में और water supply वह industrial or domestic purpose के लिए और tourist का भी attraction हुआ right लेकिन disadvantages को हम भूल नहीं सकते जो local flora था फोरा था उसकी वज़े से खराब हो गया local people थे उनको उनकी life बहुत ही खराब हुई परेशान हुए वो लोग लेकिन जब बीप में study करते हैं किसी चीज को actually में use करते हैं तो पता चलता है कि वाकी ही इस चीज में disadvantages भी है और ऐसे disadvantages है जिसको हमें ignore नहीं करना चाहिए उन local लोगों की बातों को भी हमें सुनना चाहिए प्राइब बच्चा पाटी जी बढ़ें आगे चलिए इस तरीके से डवलप किया जाता है क्योंकि वह इंसाइड में हाउस ही होता है कोटियाड के अंदर ही और ऑकनेक्ट कर दिया जाता है। स्लोपिए नुफ के साथ पाइट से रेन वाटर आता है और वोडोक करता है पाइट के साथ रटह तो दिया हम में फारिए और वह उलिप करें दिया जाता है है तो आपोने हृट पौन की रिάλर सिजदे हैं जांज़ता है तो यह और अव चले बतने आगे, describe how modern adaptation of traditional rainwater harvesting methods are being carried out to conserve and store water. कौन से ऐसे तरीके अपनाएं गए, modern adaptation of traditional rainwater harvesting include, क्या का include करता है बच्छा पाटी जी, देखिए, important है from examination point of view, in the semi-arid and the arid regions of Rajasthan, rooftop rainwater harvesting को practice किया गया है, drinking water को store करने के लिए, हिली और mountainous region में लोगों ने diversion मना लिए, girls and girls बना लिए, पानी के लिए, और semi-arid या arid regions वहाँ पर कुछ agriculture fields को ही convert कर दी गया, rain fed storage structure में बना लिए गया, यहाँ पानी को store कर दिया जाता है, rainwater को store किया जाता है, और उससे जो है, वहाँ की soil भी moisture हो जाती है, चीके बच्छा पाटी जी, जैसे खादिन से हैं, जो हाट्स है, इंदे अधर पाट्स वह राजिस्ता, राइब बच्छा पाटी और आगे देखते हैं, इसी में बच्छा पाटी जी, इन गंदाथर विलेज मासूर, about 200 households have adopted the rain roof, rainwater harvesting method को, उन लोगों ने अपनाया, water को conserve करने के लिए, तमिल नाडू ने तो compulsory ही कर दिया, सभी houses को, कि आप लोग सब अपना घर ऐसे बनाईए, कि रूफ टॉप rainwater harvesting को आप करिए, ठीक है, इन दे फ्लाट्रेंस वो बेंगवाल पीपल ने कुछ ऐसे channels बनाए है, इन देशन, इन देशन channels बनाए है, ताकि वो अपनी field को irrigate कर सके, bamboo drip irrigation system को भी यूज़ किया गया, मेघालिया में, और भी दूसरी states है, north eastern states है, जहां पर इस चीज़ को यूज़ करकर again, जो है, वो पानी को utilize किया जाता है, तो ये था मेरी तरफ से, ये complete chapter, ये chapter हो गया, complete in every aspect, मैंने आपको पूरा chapter अच्छे से explain किया है, NCRT questions को भी आप लोगों के साथ मैंने solve किया है, तो यहां पर बच्चा पाटी जी, मेरी तो मेनत कोई समा, लेकिन आप लोगों की होती है, शुरू, right, you need to go for the twice reading of the chapter, and to solve the questions as much as possible, as you all know, twice reading can do, wonders, बच्चा पाटी बोड़ एक्साइम साने वाले हैं, धील मत लिजिए, जैसे बोलती हूं, वैसे कीजिए, बस अगर आप ये चीज़े फॉलोग करेंगे, तो बस आप लोग अराम से फुर्माख सेक्योर कर सकते हैं, बच्चा पाटी, एक बाद आपको और बताना चाहती हूं, जैसे हमने अब ये ट्रेडिशनल मेथट्स के बारे में बात करी थी, कि इनी तरीकों को, रेन वाटर हावेस्टिंग आज से नहीं कुराने से चल रहा है, ठीक है, तो उसी में ही हमने कुछ, कुछ modernize करके उसको आज भी हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है, उसी के अंदर changes लाके, जैसे एक example है कि मैकरॉनी तो पहले भी थी, सिरफ टमाटर प्याज डाला और मैकरॉनी खा गया, शुरू से हम लोग ऐसे खाते हैं, लेकिन आजकल तो म्योनी कर दमाने है, तो उसी मै प्रिदम बाजी डाल कर इसको थोड़ा सा modernize करकर हम लोग आज भी इसे यूज कर रहे हैं और बहुत ही effective method है, यूज करनेगा, right बच्चा पाटी, so this chapter is completed from my side, right बच्चा पाटी, लेकिन एक बहुत ही important announcement है, जो मैं करने वाली हूँ, बच्चा पाटी ची, हर chapter के अंतर, in the last session of each and every chapter हम देते हैं आपको quiz करने के लिए, right, जिसका link description box में given है, आपको quiz ज़रूर attempt कीजेगा, जितने भी chapter जब तक हम लोग कर चुके हैं, चाहे हमने resources है, development किया है, forest किया है, आज water भी कर लिया है, सबकी quizzes, सबकी last session के description box में given है, please solve that quiz, right, और अगर आप लोगी quiz solve करेगे, त पूरे नमपर आया, right, आपने होंको अंदर से खुशी होगी, जब आप खुद से quiz solve करेंगे, और submit करके जब full marks आएंगे तो एक अलगी खुशी आपने होंको मिलेगी, तो do solve those quizzes बच्चा पार्टी, और आपके results कहें भी share ने किये जाएंगे, the quiz is just for you, so please attempt those quizzes, right बच्चा पा से से water, save water, बचा लो, पानी को पानी खतम हो जाएगा, sustainability को follow कीजिए, उसके लिए गौर्वर्मेंट में अपने initiative लिए, उसने कहा कि चीक है, हम लोग डैम्स बनाते हैं, पानी को बचाते हैं, लेकिन ultimate हमने देखा कि उन प्रोजेक्स की वज़े से advantages तो हुए हैं, लेकिन disadvantages ही हुए हैं, उसके बाद हमने कहा कि इस तरीके से हम पानी को preserve कर सकते हैं, हम लोगों ने बहुत सारे डैम्स बनाए, लेकिन कहीं ना कहीं, ये डैम्स, ये प्रोजेक्स, एक conflict का source बन गया, पानी से हमारी life चलती है, we cannot live without water, लेकिन कई बार ये पानी ही होता है, बचा पानी जैसे rainwater harvesting को हमें promote करना चाहिए, जगाओं पर अलग अलग तरीके से अपनी creative style में rainwater harvesting करी जाती है, हर एक state अपने अपने तरीके से राजिस्तान है, बहां पर इस तरीके से घर बनाए जाते हैं कि rainwater को store कर लेते हैं, लेकिन दूसरे option आने के बाद खोड़ा सा declining होगी ने rainwater करने की कोशिश करते हैं तो अपने अपने तरीके से सब लोग अपने अपनी क्रेटिव स्टाइल में पानी को हार्मेस्ट करने की कोशिश करते हैं तो अल्टिविटी जो रैनवाटर हार्वेस्ट यह बहुत ही एक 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 तरीका है पानी को बहुत ही आसान है बच्छा पार्टी, अभी कोई करिविजन में ही आपको कई बातें वापस से रिकॉल होए होगी और वापस आपको यार भी होगा होगी राइब बच्चा पार्टी नाव हम लोग अब मिलने वाले हैं अपने नेक्स्ट सेशन में हम लोग मिलेगे कल सेंटाइम सेंट प्रेस पे डू जॉइन हम लोग आएंगे आपने वोग के लिए एक नया चैक्टर लेके नय एनरजी नय एंथुजियाजम के साथ राइब लेक सेशन में कैसे 20 to 30 minutes like 40 minutes कब चल जाता है पता ही नहीं चलता है इतने interesting session मुझे पढ़ाने में इतना अच्छा लगता है तो आप लोग को I believe कि सुने नहीं अच्छा लगता हुआ दिल से पढ़िये मन से पढ़िये forcefully मत पढ़िये education आपके life में बहुत important है बच्चा पाटी इस stay safe and be positive